स्वागत है साथियों इस यूट्यूब चैनल पे। तो हम लोग इस वीडियो में जो देखेंगे वो देखेंगे कि दी हुई एपी के प्रथम चार पद लिखिए, जबकि प्रथम पद दिया हुआ है और सार्वंतर दिया हुआ है, जो यहाँ पे दिया हुआ है, ठीक है। तो आपको निकालना है, प्रथम चार पद लिखेंगे तो कैसे लिखेंगे, तो चलिए सबसे पहले आपको बता दें कि लिखने का तरीका क्या होता है कि जब भी आपको पद लिखने के लिए बोला जाएगा कि प्रथम पद, द्वितीय पद, तृतीय पद, इस तरह से, तो जब प्रथम पद तो यहाँ पे दिया हुआ रहेगा, या फिर आपको लिखने के लिए कह रहा है तो द्वितीय पद लिखेंगे हम लोग। तो द्वितीय पद कैसे लिखेंगे, तो ये प्लस डी कर देंगे, ये आपका निकल जाएगा ये टू, ठीक है। तो ये टू कैसे निकल गया देखो, तो ये टू बराबर हो गया कि यहाँ पे दस प्लस डी दस दिया हुआ है, कितना हो गया आपका यहाँ से बीस निकल गया, ठीक है। अब यहाँ पे आप ये थ्री लिखना चाहते हैं तो कैसे लिखेंगे, तो ये प्लस टू डी, ठीक है, टू डी बराबर कितना है दस प्लस दो गुने दस बराबर दस गुने बीस और दस तीस है। तो एक पद हो गया आपका, दूसरा पद, तीसरा पद, चार पद बोला है तो ये फोर तक लिखेंगे। तो ये प्लस टू थ्री, अब यहाँ पे फोर है तो यहाँ पे थ्री, जितना यहाँ पे रहेगा उससे यहाँ पे एक कम लिखना है, थ्री डी। तो यहाँ पे है दस प्लस तीन गुने दस, तीन है तीस और दस एक चालीस, आपका यहाँ पे सामने आ गया। किस प्रकार से है, तो देखिए आपका यहाँ पे जो एपी के रूप में आया है, ठीक है, एपी जो आया है आपका साथियों वो है यहाँ पे देखिए, यहाँ से सबसे पहले तो ये पहला पद तो दस है, दूसरा पद आपका यहाँ पे बीस हम लोग निकालें, कैसे निकालें समझ में आ गया ना, फिर क्वेश्चन और करते हैं हम लोग, समझ में आ जाएगा आपको। तीसरा पद देखिए यहाँ पे तीस निकालें, चौथा पद चालीस निकालें, इस तरह से आप और निकाल सकते हैं, ठीक है। ये आपका आंसर हो गया, ठीक। चलिए हम लोग और क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर दो। तो यहाँ पे दिया हुआ है ये बराबर इतना और डी बराबर जीरो दिया हुआ, आपको निकालना है इसका प्रथम पद, द्वितीय पद, प्रथम पद तो दिया हुआ, द्वितीय पद, तृतीय पद, चतुर्थ पद निकालना है। तो चलिए हम लोग निकालते हैं ये टू बराबर, तो अभी हम बताए थे ये टू बराबर क्या होता है कि ये प्लस डी, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए ये बराबर कितना दिया हुआ है, तो ये बराबर यहाँ पे साथ ही दिया हुआ है कि माइनस दो और प्लस डी बराबर जीरो बराबर माइनस दो आ गया, ठीक है। चलिए ये टू निकल गया, यहाँ पे ये थ्री आप निकालते हैं हम लोग, ठीक है। ये थ्री क्या हो जाएगा, ये प्लस यहाँ पे तीन है तो ये कम यहाँ पे दो टी डी, अब ठीक है, अब दो डी है तो यहाँ पे माइनस दो जोड़ दो गुने जीरो, जब इसको हम लोग कैलकुलेशन करेंगे तो माइनस दो ही प्राप्त होगा, ठीक है। यहाँ से फिर ये फोर आप निकालिए, हम लोग को क्या है कि निकालने के लिए कहा है, तो ये प्लस थ्री डी बराबर minus two plus two three गुने जीरो, तो यहाँ भी ये तो जीरो हो जाएगा, यहाँ पे बचा माइनस दो। तो आपका ये पी कैसे आ गया, तो ये पी जो है इस प्रकार से है कि सर पहले तो माइनस दो था, दूसरा में भी माइनस दो आया, तीसरा में भी माइनस से दो ही आया और चौथा में भी माइनस दो आया, ठीक है। इस तरीके नहीं दिख रहा है ना, माफ़ कीजिएगा, इससे ये आपका आंसर हो गया, ठीक है। चलिए दूसरा पार्ट देख लिए हम लोग, तीसरा पार्ट देखते हैं, तीसरा क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे हो गया, यहाँ पे ये वन बराबर दिया हुआ है और डी दिया हुआ है, तो हम लोग निकालेंगे ये टू, तो ये टू कितना है तो हम लोग बैठाते चल जाते हैं, ठीक है। तो चार प्लस और यहाँ पे डी बराबर माइनस है तीन, तो माइनस तीन बराबर एक आपका आ गया, ठीक है। ठीक है, थोड़ा सा स्पीड कर रहे हैं हम यहाँ पे। ये थ्री कैसे निकालेंगे, तो यहाँ पे चार यहाँ पे प्लस होता है तो प्लस दो गुने माइनस तीन, यहाँ पे जितना रहेगा उतना यहाँ पे कम बैठाएंगे तो कितना हो गया आपका यहाँ पे चार प्लस माइनस हो जाएगा, माइनस और प्लस माइनस तीन दूनी छः, तो यहाँ पे माइनस दो आपका निकल के आ गया। इसी तरीके से यहाँ भी आप यहाँ पे बैठा सकते हैं ये फोर, तो चार प्लस तीन गुने माइनस तीन तो हो जाएगा चार माइनस नौ बराबर माइनस पाँच, ठीक है। तो यहाँ से आपका निकल गया है यहाँ पे, देखिए यहाँ पे, ठीक है, तीन तिया नौ में चार पाँच बचेगा। ये फाइव भी आप निकाल दीजिए, थोड़ा सा समझ में आ जाए आपको। चार प्लस चार गुने माइनस तीन बराबर चार तिया बारह, बारह चार माइनस बारह कितना हो गया, बच गया आपका यहाँ पे। तो यहाँ पे आपका आ गया है साथियों, देखिए कितना, तो यहाँ पे आठ माइनस आठ। अब यहाँ पे ये पी बराबर आप लिखिएगा तो क्या होगा इसका ये पी, तो इसका ये पी हो जाएगा, पहले तो कितना है यहाँ पे चार दिया हुआ है, ठीक है, उसके बाद कितना निकालें हम लोग यहाँ पे एक निकालें, उसके बाद कितना निकालें माइनस दो निकालें, उसके बाद माइनस पाँच, उसके बाद माइनस आठ, इस तरीके से आप और निकाल सकते हैं, ठीक है। यही आपका आंसर हो गया, ठीक है। चलिए हम लोग क्वेश्चन देख लेते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन, ठीक है। क्वेश्चन नंबर जो है आपका चौथा, ठीक है, चौथा क्वेश्चन दिया हुआ है कि दिया हुआ है ये बराबर जो है माइनस एक है, ठीक है, और डी बराबर एक बटे दो दिया हुआ है। तो चलिए हम लोग इसका निकालते हैं ये टू पहले, तो ये टू कैसे निकालेंगे, तो ये टू बराबर होता है क्या साथियों, तो होता है कि ये माइनस एक प्लस एक बटे दो। अब जब इसका हल करेंगे तो यहाँ पे दो और यहाँ पे माइनस दो प्लस एक बराबर माइनस एक बटे दो आ गया, ठीक है। हल कर लीजिएगा, देखिएगा यहाँ पे। चलिए ये थ्री निकालते हैं तो कैसे आ जाएगा, तो ये थ्री में माइनस एक, मतलब कि ये की जगह पर फॉर्मूला आपको लगाना है, ठीक है। तो माइनस की जगह पर हम ये की जगह पर माइनस एक प्लस यहाँ पे दो तीन है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा दो गुने एक बटे दो, ये दो दो खत्म, बच गया कितना, तो यहाँ पे आपका माइनस एक और प्लस एक, तो यहाँ पे आपका जीरो आ गया, ठीक है। अब ए फोर भी निकाल लीजिए क्योंकि फोर निकालना है, तो माइनस वन प्लस तीन गुने एक बटे दो, तो इसका हल करेंगे तो क्या आ जाएगा, तो इसका हल आ जाएगा यहाँ पे तीन, ठीक है, प्लस दो माइनस में रहेगा, तो यहाँ पे एक बटे दो आ गया। तो क्या आया, इसको हम लोग इस प्रकार से भी इसका एपी लिख देते हैं। इसका एपी क्या हो जाएगा, इसका एपी हो जाएगा पहले सबसे पहले तो माइनस वन, उसके बाद है फिर माइनस एक बटे दो, फिर है जीरो, उसके बाद एक बटे दो, ये चलता चलेगा कारवां, ठीक है। इस तरह से आप इसे बढ़ते चलिए, ये आपका ये आंसर हो गया, ठीक है साथियों। उम्मीद करते हैं कि आपको समझ में आ गया होगा। चलिए हम लोग नेक्स्ट पार्ट को देख लेते हैं। तो पांचवा पार्ट देखते हैं, तो कहता क्या है देखिए ध्यान से।
कह रहा है कि ये, ठीक है, निकालना है ये टू, कैसे निकालते हैं हम लोग, तो ये टू इसका निकालते हैं साथियों, ये प्लस डी, अब ये बराबर कितना है माइनस एक दशमलव दो पाँच, यहाँ पे माइनस भी है, माइनस जीरो दशमलव दो पाँच, तो इसका क्या आ जाएगा, तो यहाँ पे देखिए पाँच और पाँच जीरो, और यहाँ पे दो और दो चार और एक पाँच डेसिमल एक, यहाँ भी माइनस यहाँ भी माइनस, तो यहाँ पे आपका माइनस है, ठीक है। ये जोड़ है, हम जोड़ दिए हैं, मतलब जोड़ दिए, जोड़ नहीं है, घटा भी है, लेकिन देखिए ये भी माइनस में है, ये भी माइनस में है, और जब दो ऋणात्मक संख्या मिलेगा तो क्या होता है, आपस में जुड़ जाता है, उसका लेकिन साइन माइनस ही आएगा, ठीक है। ये टू निकल गया, आप ये थ्री भी ऐसे ही निकालेंगे, ये प्लस टू डी है ना, तो ये कितना है माइनस एक दशमलव दो पाँच माइनस, इसको दो से गुना कर देंगे जीरो दशमलव दो पाँच को, यहाँ पे माइनस यहाँ प्लस होना चाहिए, लेकिन ये माइनस हम पहले ले आए हैं यहाँ पे। अब इसको गुना करके आप लिख दीजिए ध्यान से साथियों, ठीक है। तो इसको हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं, क्या, इसको एक स्टेप और बढ़ा देते हैं, ध्यान दीजिए, माइनस एक दशमलव दो पाँच माइनस जीरो दो दूनी चार एक पाँच दशमलव जीरो, जब इसको जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा पाँच सात दशमलव एक, ठीक है, और यहाँ पे माइनस हो जाएगा, ठीक। चलिए ये थ्री ये फोर आप निकाल दीजिए, ये प्लस थ्री डी बराबर माइनस एक दशमलव दो पाँच माइनस जीरो दशमलव दो पाँच गुने तीन, अब जब तीन से गुना करेंगे तो हो जाएगा आपका यहाँ पे पचहत्तर, मतलब जीरो दशमलव सात पाँच माइनस यहाँ पे एक दशमलव दो पाँच, इसको जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, यहाँ पे जोड़ दीजिए तो आ जाएगा यहाँ पे पाँच पाँच जीरो सात दो नौ और एक बकिया दस के जीरो, एक और एक यहाँ पे दो माइनस यहाँ पे ये आपका प्राप्त हो गया, ठीक है। अच्छे तरीके से आप जोड़ने का प्रयास कीजिएगा, देखिएगा हो जाएगा आपका। तो इसका ए पी आ गया आपका, क्या आया ए पी, देखो इसका ए पी जो आया है वो आ गया, पहले तो था माइनस एक दशमलव दो पाँच है ना, उसके बाद प्राप्त किए हम लोग माइनस एक दशमलव पाँच जीरो, उसके बाद हम लोग प्राप्त किए माइनस एक दशमलव सात पाँच, उसके बाद हम लोग प्राप्त किए माइनस दो दशमलव जीरो जीरो, इस तरह से कारवां इसका बढ़ता जाएगा। तो ये आपका ये पी आ गया, ठीक है साथियों, यहाँ से यहाँ तक आपका क्या हो गया, ये पी हो गया, ठीक। तो उम्मीद करते हैं कि आपको समझ में आ गया होगा। अगर आपको समझ में आया तो वीडियो को फटाफट लाइक कर दीजिए, ठीक है, और अगर चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और इस वीडियो को अपने दोस्तों के पास जरूर शेयर कर दीजिएगा। फिर मिलेंगे हम लोग नए वीडियो लेकर, तब तक आपसे अलविदा लेते हैं। जय हिंद साथियों।